हेलो दोस्तों, Samsung ने रिसेंटली 26 दिसंबर को दो ए सीरीज के स्मार्टफोन्स लॉन्च किए हैं, जिनमें से पहला smartphone है गैलेक्सी A15 और दूसरा है Galaxy A25 5G smartphone. इन दोनों स्मार्टफोन्स को प्राइस की वजह से काफी ज्यादा ट्रोल किया जा रहा है। बताया ये जा रहा है कि इसमें जो फीचर्स और स्पेसिफिकेशंस दिए हैं वो इनके प्राइस के हिसाब से सूट नहीं कर रहे हैं, जिसकी वजह से कुछ लोग इन दोनों स्मार्टफोन्स को बहुत ज्यादा ट्रोल कर रहे हैं और ये बताया जा रहा है कि ये smartphone काफी ज्यादा OVERPRICED smartphone है। तो चलिए हम वीडियो को शुरुआत करते हैं और हम बात करेंगे इस वीडियो में प्राइस, स्पेसिफिकेशंस और फीचर्स के बारे में, और हम बाद में बात करेंगे कि गैलेक्सी ए सीरीज के इन दोनों स्मार्टफोन्स में क्या कमी रह गई जिसकी वजह से इन्हें ट्रोल किया जा रहा है। और सबसे पहले बात करते हैं इनके कलर्स और प्राइस के बारे में। तो गैलेक्सी A15 और A25 दोनों स्मार्टफोन्स में तीन कलर्स देखने को मिलते हैं, जिसमें से गैलेक्सी A15 में तीन कलर्स अवेलेबल हैं। पहला है ब्लू ब्लैक, दूसरा है ब्लू और तीसरा है लाइट ब्लू। और बात करें गैलेक्सी A25 की तो इसमें स्टार्टिंग के दो कलर सेम है और तीसरा इसमें एक डिफरेंट कलर देखने को मिलता है जो कि येलो है। गैलेक्सी A15 के एक सौ अट्ठाईस जीबी वाले वेरिएंट का स्टार्टिंग प्राइस उन्नीस हजार चार सौ निन्यानवे रुपए है और दो सौ छप्पन जीबी वाले वेरिएंट का प्राइस बाईस हजार चार सौ निन्यानवे रुपए है। और दूसरी तरफ गैलेक्सी A25 के एक सौ अट्ठाईस जीबी वाले वेरिएंट का स्टार्टिंग प्राइस छब्बीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए है और दो सौ छप्पन जीबी वाले वेरिएंट का स्टार्टिंग प्राइस है उनतीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए, यानी कि पूरे पूरे तीस हजार में एक रुपए कम। आप इन दोनों स्मार्टफोन्स को 1 जनवरी 2024 Samsung के रिटेल स्टोर या फिर इनके वेबसाइट से परचेज कर सकते हैं और भी अदर ई कॉमर्स वेबसाइट से परचेज करने का ऑप्शन आएगा। बात करें इन दोनों स्मार्टफोन्स के डिजाइन की तो A15 और A20 के रियर में हमें गैलेक्सी सिग्नेचर डिजाइन देखने को मिलता है, जो कि नॉर्मली Samsung अपने सभी स्मार्टफोन्स में दे रहा है। इनके फ्रंट डिजाइन की बात करें तो इनके डिस्प्ले में हमें वाटर ड्रॉप कैमरा देखने को मिलता है, जो कि अदर स्मार्टफोन्स कंपनी 3-4 साल पहले अपने स्मार्टफोन्स में दिया करती थी, वही ट्रेंड अभी भी Samsung लेके आ रहा है। गैलेक्सी A15 और A25 दोनों स्मार्टफोन्स 6.5 इंच का सुपर एमोलेड डिस्प्ले दिया जाता है, बट A15 में हमें 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश देखने को मिलता है और गैलेक्सी A25 में हमें 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया जाता है। और इन दोनों स्मार्टफोन्स के डिस्प्ले में हमें विजन बूस्टर का सपोर्ट भी दिया गया है। इनकी पीक ब्राइटनेस की बात करें तो गैलेक्सी A25 में 1000 नीट्स का पीक ब्राइटनेस दिया गया है और A15 में 800 का पीक ब्राइटनेस दिया जा रहा है। इन दोनों स्मार्टफोन्स में आई कंफर्ट सील दिया गया है, जो आपके आंखों को नुकसानदायक ब्लू लाइट से बचाता है। भाई साहब, गैलेक्सी A25 में एक और चीज मुझे बहुत बुरी लगी, इनका स्टार्टिंग प्राइस है छब्बीस हजार रुपए, बट इतने प्राइस में हमें सुपर एमोलेड डिस्प्ले तो मिल रहा है, बट इतने प्राइस में हमें other smartphone company curved AMOLED display दे रही हैं, ये कब देंगे? लेकिन Samsung के जितने भी स्मार्टफोन्स हैं उनमें एक चीज बहुत अच्छी लगती है मुझे, चाहे पचास हजार का smartphone है या फिर बीस हजार का smartphone है, दोनों के रियर डिजाइन सेम ही लगता है, बस साइज में छोटा बड़ा हो जाता है। आप पचास हजार का Samsung फोन लो या बीस हजार का लो, क्योंकि पीछे से देखने पे ऐसा कुछ डिफरेंट लगता ही नहीं कि हमने पचास हजार का फोन लिया और सामने वाले ने बीस हजार का फोन लिया है। बट अब इनके डिजाइन से हट के आ जाओ, हम इनके प्रोसेसर के बारे में बात करते हैं तो गैलेक्सी A15 में हमें मीडियाटेक का 6100 प्लस प्रोसेसर दिया गया है। वाह यार, 6100 प्रोसेसर वाले स्मार्टफोन्स 12000 के स्टार्टिंग प्राइस में मिल जाते हैं, बट Samsung ने 19000 प्राइस रख के अपनी औकात दिखा दी। और दूसरी तरफ हमें गैलेक्सी A25 में Samsung द्वारा मैन्युफैक्चर्ड एक्सिनोस 1280 चिपसेट देखने को मिलता है, जो कि 5 नैनोमीटर प्रोसेस पर बिल्ड किया गया है। अब इसके आगे हम बात करेंगे इन दोनों स्मार्टफोन्स के कैमरा सेक्शन के बारे में। इन दोनों स्मार्टफोन्स में 50 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा सेंसर देखने को मिलता है, बट A25 में हमें 50 मेगापिक्सल का OIS कैमरा दिया गया है, जो कि high resolution and shake free photos और वीडियोस को क्लिक कर सकता है। और A25 में हमें 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है और A25 में बहुत सारे फोटो एडिटिंग टूल्स दिए गए हैं, जैसे कि single take, remaster, object eraser, reimagine your photographs और भी बहुत सारे easy to use editing tools दिए गए हैं, जो आपके एक्सपीरियंस को बहुत ज़्यादा इन्हेंस कर देंगे। आपको ये चीज़ जानना चाहिए कि Samsung Galaxy A15 5G में हमें 50 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा सेंसर देखने को मिलता है, बट इसमें OIS सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है। मतलब ऐसा जरूरी फीचर इतने प्राइस सेगमेंट में मतलब Samsung कैसे मिस कर सकता है यार। इन दोनों स्मार्टफोन्स में Samsung ने एक बहुत अच्छा फीचर डाल रखा है, वो है इनबिल्ट एक्सिनोस सिक्योरिटी चिप, जिससे यूजर्स का डाटा उनके कंट्रोल में रहेगा। और इनमें बहुत से कमाल के फीचर है, जैसे auto blocker, privacy dashboard, Samsung passkey और भी बहुत सारे फीचर्स है। बट फिर भी आपके जानकारी के लिए बता दूं कि Samsung का जो नॉक्स चिपसेट है वो इस तरीके से डिजाइन किया गया है जो आपके पिन पासवर्ड पैटर्न सिक्योर रख सकता है और आपके smartphone का टेम्परेचर ज़्यादा हो तो आपको नोटिफिकेशन देगा। सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर से रिलेटेड सभी सिक्योरिटी अपडेट्स को आपको दिखाता रहेगा, जिससे फोन सेफ रहेगा। Samsung इन दोनों स्मार्टफोन्स में चार साल का ओएस अपडेट और पाँच साल का सिक्योरिटी अपडेट देने का वादा करता है, जो कि पर्सनली मुझे बहुत अच्छा लगा। यानी कि चार सालों तक आपका smartphone नए एंड्रॉयड वर्जन पे वर्क करेगा, जो कि बहुत ही ज़्यादा टाइम होता है। मैक्सिमम दो से तीन साल के अंदर अंदर Samsung के affordable smartphones धोखा देने लगते हैं
Sorry sorry sorry.
और ख़राब हो जाते हैं। लेकिन मैक्सिमम दो से तीन सालों के अंदर अंदर सभी लोग अपने स्मार्टफोन्स को चेंज कर देते हैं। अभी की प्रेजेंट ट्रेडिशन को देखें तो गैलेक्सी A15 और A25 दोनों स्मार्टफोन्स में 5000 mAh की बैटरी दी जाती है, जिसमें कंपनी की तरफ से प्रॉमिस किया जा रहा है कि इसमें दो दिन का बैटरी बैकअप दिया जाएगा और इन दोनों में 25 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट दिया जा रहा है। भाई लोग, आप कमेंट में बताना आप Samsung के smartphone लेना चाहते हो तो क्यों लेना चाहते हो और नहीं लेना चाहते हो तो क्यों नहीं लेना चाहते हो।